दोस्तों यूएस में महंगाई दर का डेटा आ चुका है, तो डेटा बताने से पहले आपको उसका प्रभाव दिखा दूं। अगर आप डाउ जोन्स को देखोगे तो लगभग डेढ़ परसेंट बढ़ा हुआ है। नेस्डैक देखोगे तो दो परसेंट से ज्यादा बढ़ा हुआ है, सवा दो परसेंट बढ़ के आया है इस समय। अगर आप सिर्फ इतना देखोगे तो लगेगा डेटा बहुत शानदार है, लग रहा है महंगाई काबू में आ चुकी है, आने वाला भविष्य बहुत अच्छा है स्टॉक मार्केट के लिए। ऐसा नहीं है, सॉरी, लेकिन ऐसा नहीं है। ऐसी बात सिर्फ हेडलाइन में है। अगर आप हेडलाइन के अंदर आर्टिकल के डिटेल में जाओगे तो आपको सच्चाई पता चलेगी, जो मैं एक्सप्लेन करता हूं आपको। यहाँ पे आप देख सकते हो प्राइसेस राइज सिक्स परसेंट, यानी ईयर ऑन ईयर महंगाई दर में छह परसेंट की बढ़ोतरी है। ध्यान रखो, जो उनके सेंट्रल बैंक है आरबीआई जैसा, उनका federal reserve, उसका टारगेट है दो परसेंट का। महंगाई कितनी बढ़ के आई है? छह परसेंट। वो भी तब छह परसेंट अभी है जब आपने इतिहास में उन्नीस सौ अस्सी के बाद सबसे फास्ट इंटरेस्ट रेट राइज किया है। उसके बाद छह परसेंट की महंगाई फिलहाल अभी भी है। तो ये बता रहा है कि आप उतने सक्सेसफुल नहीं हो महंगाई को काबू करने के लिए, सीधी बात है। लेकिन उसके नीचे भी जाओगे आप कहोगे फिर बाजार क्यों बढ़ के आ रहा है, उसका क्या विजडम है, उसका क्या लॉजिक है। लॉजिक ये है, यहाँ पे देख सकते हो स्लोएस्ट सिंस सितंबर 2021, यानी बाजार खुशी इस बात से मना रहा है कि महंगाई तो बढ़ रही है, चलो वो तो एक्सेप्टेबल है, लेकिन उसके बढ़ोतरी की रफ्तार कम हो रही है। ये बात से बाजार कुछ ज्यादा ही खुश है। मेरा मानना है कि यार ये जो बढ़ोतरी की रफ्तार कम हो रही है, इस पे जो बाजार खुश हो रहा है, इतना भी कम नहीं हो रहा है जितनी आप खुशी मना रहे हो। ये खुशी मेरे हिसाब से ज्यादा सस्टेनेबल नहीं रहेगी, क्योंकि मेरे हिसाब से ये डेटा उतना अच्छा नहीं है, हेडलाइन इसकी ज्यादा अच्छी है, बाजार को सेंटिमेंट ज्यादा अच्छा करने का प्रयास किया जा रहा है, लेकिन डेटा उतना अच्छा नहीं है। और वो आप अगर नीचे देखोगे आर्टिकल में तो आपको खुद ही पता चल जाएगा। यहाँ पे देखो federal reserve का टारगेट है दो परसेंट और महंगाई आ रही है छह परसेंट, तो अभी भी काबू में नहीं आई है, बहुत दूर है। छह परसेंट तो हमारी आरबीआई कहती है बहुत ज्यादा है, तो आप तो यूएस हो, वहां तो और बहुत ही ज्यादा माना जाएगा। एनीवेज, अगर आप और गहराई में जाओगे, मंथ ऑन मंथ में चार परसेंट की बढ़ोतरी आई है, सॉरी जीरो पॉइंट फोर परसेंट की बढ़ोतरी आई है। और अगर आप जनवरी मंथ का ये डेटा देखोगे तो 0.5% बढ़ रहा था, यानी मंथ ऑन मंथ भी थोड़ी गिरावट आई है। लेकिन भाई इतना इंटरेस्ट रेट बढ़ाने के बाद मंथ ऑन मंथ महंगाई दर काबू में नहीं आ पा रही है। ईयर ऑन ईयर में तो बेस इफेक्ट भी तो है ना, पिछली बार महंगाई इतनी ज्यादा हो चुकी थी, वहां से आप कंपैरिजन करोगे अगर तो बेस इफेक्ट होने की वजह से, क्योंकि पिछला नंबर इतना ज्यादा था इसलिए आपकी महंगाई अपने आप कम आ जाएगी। उसके लिए आपको इंटरेस्ट रेट थोड़ी बढ़ाना था इतना, वो तो बेस इफेक्ट की वजह से ही इतना कम हो जाना चाहिए था। लेकिन और गहराई में जाओगे 0.4% मंथ ऑन मंथ बढ़ के आ रही है, ये डेटा बहुत खराब है।
एटलीस्ट इतना इंटरेस्ट रेट बढ़ाने के बाद मंथ ऑन मंथ जो बढ़ोतरी है वो निगेटिव होनी चाहिए, तब जाके लगेगा कि आपका इंटरेस्ट रेट बढ़ाने का कोई प्रभाव पड़ रहा है। ये बहुत ही खराब डेटा है एक्चुअली। और आप नीचे डिटेल में जाओगे अगर, कोर इन्फ्लेशन भी ज्यादा होके आई है, शेल्टर इनका जो बढ़ के आया है, इनके फूड की इन्फ्लेशन बहुत ज्यादा बढ़ के आई है अमेरिका में, और इसीलिए नीचे आप देख सकते हो फाइनेंशियल स्टेबिलिटी डिलेमा। यानी अब मैं आपको बताता हूं आगे की बात। बाजार खुश हो रहा है, लेकिन सिक्के का दूसरा पहलू भी तो देखोगे ना, एक पहलू नहीं है, दूसरा पहलू है। दूसरा पहलू है बॉन्ड मार्केट। बॉन्ड मार्केट में क्या चल रहा है उस पर नजर डाल लो जरा। यूएस की एक साल की बॉन्ड यील्ड साढ़े सात परसेंट बढ़ के आई है, दो साल की बॉन्ड यील्ड लगभग साढ़े आठ परसेंट बढ़ के आई है। ये बहुत कम होता है जब स्टॉक मार्केट भी बढ़ रहा हो और बॉन्ड यील्ड भी बढ़ रही हो, दोनों में जनरली इनवर्स कोरिलेशन होता है, लेकिन यहां पे दोनों ही बढ़ रहे हैं क्योंकि बॉन्ड मार्केट ये डेटा को देख के कह रहा है कि डेटा उतना अच्छा नहीं है। मेरा मानना है, इनफैक्ट बॉन्ड मार्केट का मानना है, 25 बेसिस पॉइंट 23 तारीख को, 22 तारीख को यूएस में डेटा आएगा, उसका प्रभाव हम पे 23 तारीख को पड़ेगा। 22 तारीख के डेटा में 25 बेसिस पॉइंट के इंटरेस्ट रेट बढ़ना लगभग तय है इस डेटा के बाद। ये बॉन्ड मार्केट बिल्कुल मान चुका है, इसकी वजह से यील्ड बढ़ रही है। और आपका स्टॉक मार्केट क्यों बढ़ रहा है? क्योंकि उसको लग रहा है कि बढ़ोतरी की रफ्तार कम हो रही है। लेकिन किस पे भरोसा करेंगे? मेरा सिंपल पॉइंट है, मैं बॉन्ड मार्केट पे भरोसा करूंगा, मैं स्टॉक मार्केट पे भरोसा उतना इस समय नहीं करूंगा। रीजन स्टॉक मार्केट में जो तेजी हो रही है बहुत रीजन से हो सकती है, ये आपके मैकेनिकल कारण हो सकते हैं, पोजीशनिंग किस टाइप की बनी होगी ट्रेडर की उस पर भी डिपेंड करता है। लगातार गिरावट के बाद एक बाउंस बैक आ रहा है, बस इस डेटा के छोटे से अच्छे पार्ट को देख के वो भी हो सकता है। लेकिन बॉन्ड मार्केट आपको सिंपल बात कह रहा है कि इंटरेस्ट रेट कट करना छोड़ो, पॉज करना छोड़ो, 25 बेसिस पॉइंट बढ़ने वाला है 22 तारीख को। अच्छा, समस्या क्या है अर्थव्यवस्था में? सबसे बड़ी समस्या क्या है? इंटरेस्ट रेट का बढ़ना ना। खुशी हम कब मनाएंगे? जब federal reserve उनके चेयरमैन पॉवेल साहब खुद सामने आके कह दें इंटरेस्ट रेट अब मैं नहीं बढ़ाऊंगा, इंटरेस्ट रेट जितने बढ़ाने थे बढ़ चुके हैं, अब मैं सोच रहा हूं इंटरेस्ट रेट काटने का, क्योंकि अर्थव्यवस्था में हमारे बैंक बर्बाद हो रहे हैं, बहुत ज्यादा समस्या आ रही है। लेकिन ऐसा कुछ अभी उन्होंने कहा नहीं है और उसके पहले ज्यादा सेलिब्रेट करना इस डेटा को उतना अच्छा नहीं होगा। इनफैक्ट मैं तो यह भी कहूंगा इस डेटा के बाद federal reserve के जो चेयरमैन हैं उनका इंटरेस्ट रेट पॉज या हाइक कम करना या कट करने के बारे में बयान देना भी बहुत मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि महंगाई अभी भी पूरी तरह काबू में नहीं आई है। अब सारी चीजें डिपेंड करती है 23 तारीख को 25 बेसिस पॉइंट तो वो बढ़ाएंगे, लेकिन उनके बयान क्या आते हैं, अब सब चीज उसी पर डिपेंड करती है। और भूलिएगा मत, आज सीपीआई डेटा आया है, कल रिटेल सेल्स का डेटा आ जाएगा, वो भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा। जैसा मैं कह रहा हूं, मार्च का महीना न्यूज बेस्ड ट्रेडिंग होने वाली है और उसी का प्रभाव आप देख रहे हो। बट मेरा एनालिसिस से आपको डिटेल में बताने का था कि हेडलाइन ज्यादा बेटर है, डेटा उतना बेटर नहीं है। अगर इसकी वजह से बाजार बहुत ज्यादा कूद फांद करता है ऊपर, तो मेरा मानना है टिकना मुश्किल हो जाएगा, क्यों इसमें, क्योंकि इसमें फंडामेंटल वो शक्ति नहीं है इस डेटा में जो कि बाजार को लंबे समय तक ऊपर कर पाए या बाजार के डाउन ट्रेंड को चेंज कर पाए। जनरल बाउंस बैक मान के चलो जो यूएस मार्केट में आ रहा है और हमारे मार्केट में भी आ सकता है। चार दिन से लगातार बड़ी गिरावट आप दे रहे हो। एनीवेज, अगर आपको इस तरह के क्विक अपडेट पसंद आए तो उसको लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट सेक्शन का उपयोग करना बिल्कुल ना भूलें। आपके कोई भी सुझाव है या आपका कोई भी प्रश्न है वहां पे जरूर पूछें। Thank you so much for watching this video. Take care.